स्टापलस के शो यह है मौपती मी लीप के बात कहानी और भी ज्यादा मज़िदार हो गई है ओंगोइंग ट्राक में दिखाया जा रहा है कि रमा निश्टा एक दूसरे के लिए अजना भी बन गए हैं दोनों की रास्ते अलग-अलग हो गए हैं लेकिन अब हमें आगे शो के अपकमिंग ट्राक से जुड़ी एक बड़ी जानकारी मिली है वो ये कि सिमी पीहू को जान से मारने के लिए मास्ट प्लान जी हाँ सिमी अपनी बेटी अनन्या की मौत का बदला लेने के लिए पीहू को जान से मारने की सद शर्टेंगी अब ये ट्राक कैसे आए का शो में हम आपको ज़रू बताएंगे लेकिन पहले शो के लिप ट्राक का एक छोटा सरी कैप आपको देते हैं दरसलीप के बाद दिखाया जा रहा है कि रामान इशिता से नफरत करने लगा है वहीं शिता भी अशो के साथ रह रही है क्योंकि उसी ने शिता को जेल से बाहर निकाला है और अब वो शिता को अपने साथ रहने के लिए मजबूर कर रहा है कि अगर शिता ने उसका कहना नहीं माना तो वो पीहू की सचाई सब के सामने लियाएगा और इसलिए इशिता आप चुपचा वैसा ही कर रही हैं जैसा अशोख खना चाहता है वहीं रूही भी पूरी तरह से बदल गई हैं वो अपने डियर पापा को बरबाद करना चाहती हैं बात दरसल ऐसी है कि रहान ने बड़ी आसानी से अपने सारे रास्ते इशिता से अलग कर लिये हैं जो रूही के लिए अपना अगवार है और इसलिए अब वो रहान से बदला लेने लगी हैं उधर सिम्मी को भी ऐसा लगता है कि शिता ने उसकी बेटी अनन्या की जान ली है तो अब वो भी पीहू की मौत से ही अपने बदले की आग को ठंडा करेंगी सोर्सिस की माने तो इसी कड़ी में आगे पीहू को जान से मारने के लिए सिम्मी बड़ा खतरनाक प्लैन बना सकती हैं जिसमें उनका साथ कोई और नहीं बलकि परम ही देगा अब देखना काफी मज़िदार होगा कि आखिर अपनी बेटी पीहू को कैसे बचा पाएंगी इसीता आखिर पीहू की शीमा क्या करेंगी जिससे सिम्मी और परम के मनसूबो पर पानी फिर जाए वाल ये देखना काफी मज़िदार होने वाला है आपको क्या लगता है? क्या शो में आगे पीहू की मौत हो जाएगी? जरूर बदा ये नीचे कमेंट बॉक्स में